हाँ तो बाई कौन-कौन इंदीदी को जानता है मुझे कॉमेंट बता दो क्योंकि मुझे पता है कि तुम लोगों से बहुत लोग पहले से इनको जानते होगे वो कहते हैं ना कि इंडिया में ठड़की लोगों ही कमी उतना ही है जितना अपने देश में oxygen cylinder की कमी है मतलब साले सब ठड़की है नई भाई तुम यह वीडियो देखो तब मैं तुमको समझाता हूँ कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं इस वीडियो से हाँ मुझे पता है कि तुम लोग में से बहुत लोग बोलोगे कि भाई यह लड़की है लड़कियों का फॉल्वर्स असानी से बढ़ जाते हैं तो हाँ यह बात बिल्कुल सही है तो फुर गलती किसकी है हमारी या इनकी मतलब यहां पर ऐसा सीन है कि अगर तुम दिखने में अच्छे हो तो तुम्हारे फॉल्वर्स रॉकेट की स्पीड से बढ़ते हैं बस सर्थे तुमको इंस्टाग्राम पर गांड हिलाना आना चाहिए तैलेंट हो या ना हो तो चलो मैटम के फेंस में लसन और लॉड कि और यही फड़क है और उनके टालेंट है वह भी यही है अब मैं तुमको इनकी जितना भी वीडियो तिखा हूं बस तुम उस में इनके और इनके स्टेफ नोटिस करना अरे भाई देख रहे हो वो चलने वाला कैंसर कैसे फैला है सलाइस मैडम का ये कैंसर इसकतर फैला है कि जहां देखो वहाँ ये ऐसी रंगिन बक्षोधी पेल ले हैं और इन मैडम नो तो हदी कर दी चलो ठीक है चल ले हो पर ये स्कूल डेस का कैसीन है भाई देखो भाई मैडम ने भले इसकूल डेस ब्लेक और वाई पेना है पर बक्षोधी ये सतरंगी पेल लई है अब वो मेरे साथ नहीं है समझे ना समझाने की बात नहीं है समझे ना वाई अब वो साथ नहीं है समझे ना समझाने की बात नहीं है समझे ना मैडम आप क्या समझाना चाह रही है जो हम समझे नहीं और वो क्या चीज़ता जो समझ के हम समझ जाते कि आप क्या समझाना चाह रही है समझ में आ रहा है सला इनकी बात समझने की चकर में हमारे दिमाग का पहुंच रहा हो गया बाई और सला ये मैडम कहना क्या चाहरी है चलो एक बार फिर से देखते हैं इनका क्लिप मैडम मैडम जितना जोर आप हमें समझाने में लगा रहे न अगर इतना जोर आप अपने बातरूम के कमोड में लगा लेते तो कुछ ना कुछ हो जाता और वैसे भी बातरूम में समझाने वाली रंगिन बुक्सोदी आप ही लोग कर सकते हैं हम लोग नहीं देखो भाई ये वीडियो बारे में बात करते हैं सबसे पहले इस वीडियो में रंग भणे वाले का बारे में बात करलेते हैं जानते हैं अब जए ये 2 साल पहले अशी ही दिखती और अभी ऐसी दिखती है जिनको मेरी तर लग रहा कि ये मैडम करना क्या चारी है तो मैं तुमको बता दू कि इंस्टेग्राम पे एक ट्रेंड आया था जिसमें इंस्टेग्राम के सभी इंफ्लुएंसर ऐसी ही बक्षोदी पेल लाये थे अच्छा मोबद हो गई है ओ हमसे हो गई है अच्छा जिन्दगी लेनी हा हमारी हम बुरे है तुम्हें नहीं मिल सकते अच्छा बात सुनो पसंद बुरी नहीं तुम्हारी मतलब खुद के तारीब इसे कहते हैं सिंगल से गड़ी में मैडम कर रही है अपना आटा गीला और रही बात आपसे प्यार होने की तो पहले इंस्टेग्राम की ये फिल्टर हटाओ फिर बात करते हैं आए हाए टोनी का कर गाना वो भी बूटी सेख चलो ठीक है इन मैडम का बूटी सेख तो समझ में आ रहा है पर ये मैडम क्या कर दिया भाई हाँ गाने कनाप पे कुछ भी कर लो बागे हमारे देश के जनता तो है ही जो आपको फॉलो और लाइक करी देंगे इंडिया एक ऐसी जगह है जहाँ पे डांस कनाप पे लोग कुछ भी करते हैं हाँ जी एक और डांस टेप जिसको बच्चे भी इन से अच्छा करेंगे नई भाई मैं इनकी हर वीडियो स्टार्टिंग से देखता आ रहा हूं और इनकी लगबग हर वीडियो सेमी है मतलब इनकी हर वीडियो में सेमी स्टेप पर इनका कमर लेफ्ट से राइट होता है पस यही देखनों को मिल ला है और चलो तुम डांस कनाप पे कुछ भी कर रहे हो पर ऐसा मूँ क्यों बना रहे हो बाई इनको लगता कि ऐसा मूँ बनाने से यह लोग होट और सेक्सी दिखेंगे अब चलो कुछ अच्छा करो यह मूँ अच्छा हो जाने से आपका कॉंटेंट या फिसको जो भी कहते हैं वह अच्छा नहीं हो जाता और इनकी एक ही जैसा वीडियो देखके मैं तो पक गया हूँ भाई अस गांड फट गई हाँ भाई फट गई फट गई मेरी मान लिया मैंने लेकिन अब इसके आगे मैं नहीं देख सकता हाँ तो भाई आज की मजदूरी यही खतम करते हैं और यह वीडियो सिर्फ एक अगर तुम कोई वीडियो पसंद नहीं तो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो सेर करो और कॉमेंट में मुझे बताओ वीडियो का बेस्ट पार्ट कौन सा था एक कमेंट करना ही तब ही तो यह वीडियो चलेगी बागी मिलते हैं तुमसे अगली वीडियो म अधरी में तो थैंक्यू गाइस थैंक्यू सो मच पर कमिंग बाइ बिनोध चल्चोर रहने ते अगले वीडियो में बोलूंगा